नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने नब्बे के दशक में doordarshan पर प्रसारित किए कार्यक्रमों को देखा होगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने हर शुक्रवार रात आठ बजे डीडी मेट्रो पर दिखाए जाने वाले धारावाहिक shriman shrimati को ना देखा हो। इस धारावाहिक ने अपने समय में तहलका मचा दिया था। ये एक ऐसा सीरियल था जिसके एक बार बंद हो जाने पर पब्लिक डिमांड पर वापस लाना पड़ा था। आजकल के सबसे ज़्यादा टीआरपी बटोरने वाले धारावाहिक भाभी जी घर पर है और तारक मेहता का उल्टा चश्मा कहीं ना कहीं इसी से प्रेरित लगते हैं। shriman shrimati के हर कैरेक्टर की टाइमिंग, चाहे वो keshav kulkarni हो, चंदू हो, दिलरुबा हो, कोकी हो या गंगा मौसी, सबकी इतनी परफेक्ट थी कि आज के कॉमेडियन इनके आगे कहीं दिखाई नहीं देते। shriman shrimati में जो सबसे अहम किरदार था वो था keshav kulkarni का। keshav kulkarni की भूमिका जतिन कनाकिया ने निभाई थी। जतिन कनाकिया की टाइमिंग और एक्टिंग के सामने आजकल के कलाकार भी कम लगते हैं। उस समय जतिन जी को प्रिंस ऑफ कॉमेडी कहा जाता था। जतिन जी ने सिर्फ shriman shrimati ही नहीं बल्कि अन्य धारावाहिकों जैसे पड़ोसन, हम सब एक हैं, पीछा करो में भी लोगों की वाहवाही लूटी। पर अफसोस, जब उनका करियर आसमान की बुलंदियों को छू रहा था तब महज 45 साल की उम्र में उनका निधन हो गया। कैंसर पता लगने के बाद जतिन जी अपना काम करते रहे और हमें हंसाते रहे। उनके सह कलाकार राकेश बेदी जी बताते हैं कि उनकी मृत्यु से सिर्फ एक दिन पहले जतिन जी को सांस लेने में काफ़ी तकलीफ हो रही थी और अगले दिन उनके निधन की खबर आ गई। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि shriman shrimati के एक एपिसोड में जतिन जी की मृत्यु की भविष्यवाणी पहले ही कर दी गई? जी हाँ दोस्तों, ये एपिसोड है एपिसोड नंबर 115। इसमें गंगा मौसी एक बेली विजन लेकर आती हैं जो देखने पर एक बड़ी बॉल जैसा दिखाई देता है। इस बेली विजन में भविष्य की घटनाएं देखी जा सकती हैं। जब कोकी 2005 की घटनाएं उस बेली विजन में देखती है तो उसे बाकी लोग तो 2005 में दिखते हैं, जैसे चिंटू बड़ा हो जाता है, दिलरुबा को प्रेमा शालिनी घर से बाहर निकाल देती है, पर कोकी इस बात से हैरान हो जाती है कि 2005 में उस बेली विजन में keshav kulkarni दिखाई ही नहीं देता। ये एपिसोड 1996 में शूट हुआ था और जतिन जी की मृत्यु 1999 में हुई थी। यानी कि बेली विजन वाले एपिसोड में जतिन जी की मृत्यु की भविष्यवाणी पहले ही कर दी गई थी, जो आगे जाकर सच हो गई। इसके अलावा shriman shrimati के एक एपिसोड में keshav kulkarni ग्रेविटी की बात करता है। वो ये कहता है कि गंगा मौसी यहाँ बैठी थी, इसलिए इस जगह की ग्रेविटी घट गई।
इस कॉन्सेप्ट को क्वांटम ग्रेविटी कहा जाता है। किसी के बैठने पर या हरकत करने से क्वांटम लेवल पर ग्रेविटी में हरकत होती है। हालांकि ये थ्योरी लगभग 2010 में आई, पर keshav kulkarni ने इस एपिसोड में घुमा फिराकर हमें इसे समझा दिया। shriman shrimati के कुछ एपिसोड्स में artificial intelligence, cloning, nano technology, time travel आदि का कॉन्सेप्ट दिखाया गया, जो 90 के दशक में कोई सोच भी नहीं सकता था। खैर, कुछ भी हो, जतिन कनाकिया जी का निधन छोटे पर्दे के लिए बेहद ही कष्टदायी था। हम ये कामना करते हैं कि अब वो जहां कहीं भी हैं खुश रहें। मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल Logical Hindu को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।